Hello and welcome. आपने बहुत सारी स्टोरीज़ में, मूवीज़ में, टीवी सीरियल्स में एक फ्रेज सुना होगा, stay mum या keep Mum. इसका Meaning क्या होता है, कुछ एग्जाम्पल्स के साथ में इस वीडियो में आप सीखेंगे। तो keep Mum यानी stay mum, इसका मतलब होता है स्टे क्वाइट यानी चुप रहना, to remain silent specially so as not to reveal a secret, यानी खास तौर पर जिससे कोई सीक्रेट का खुलासा ना हो उसको कहते हैं चुप रहना। तो सपोज that आप और आपके दोस्त कहीं पे हैं और आपने कोई इंसिडेंट देख लिया है, कोई घटना आपने देख ली है, तो आप एक दूसरे को ये प्रॉमिस करते हो कि we will keep mum, हम किसी को नहीं बताएंगे कि हमने क्या देखा है, नहीं तो हम खतरे में पड़ सकते हैं। तो यानी आप एक दूसरे को चुप रहने का प्रॉमिस करते हो और इसको कहते हैं keep mum, means you promised each other to keep mum. इसके एग्जाम्पल देखो, she told him to keep mum और stay mum about the project, यानी उसने उसको कहा कि प्रोजेक्ट के बारे में तुम चुप रहना, किसी को मत बताना। He was keeping mum about the possible move to IBM, तो वह चुप था, वो ये सीक्रेट किसी को नहीं बता रहा था। वो किसी कंपनी में काम कर रहा था और किसी दूसरी कंपनी में जाना चाहता है, लेकिन इसके बारे में वो बिल्कुल चुप था, उसने ये किसी को भी नहीं बताया। They promised each other to keep mum, तो उन्होंने एक दूसरे को प्रॉमिस किया चुप रहने का। ऑलराइट, ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।